फिर से एक बार स्वागत है तो चले श्टार्ट करते हैं आज का अपना सेजन A takes 15 days more time taken by B to finish a work means तो देखे A और B अगर हम मान लेते हैं सपोज B एक्स दिन में काम करता है तो A कितना दिन में काम करेगा 15 days more B के कंपेर में तो X प्लस 15 ये A के द्वारा काम क्या जागा और B के द्वारा X दिन में काम क्या जागा A, B together can complete the work in 10 days अब A और B दोनों मिलके काम को कितने दिन में कर रहे हैं 10 days में finish कर रहे हैं तो यहां से आपको find out करना है कि A alone कितने दिन में इस काम को finish करेंगे तो देखिए इसको कैसे solve करते हैं suppose अगर हम आपसे कहते हैं कि आप किसी काम को 10 दिन में finish करते हैं ठीक है 10 days में फिर हम आपसे पूछेंगे कि अच्छे बताओ कि आप एक दिन में कितने काम कर रहे हैं एक दिन में कितने काम कर रहे हैं तो आप कैसे बताओ के आप अगर 10 दिन में कर रहे हैं तो पहला दिन एक कियें फिर दूसरा दिन एक कियें तीसरा दिन एक चौथा दिन एक पांचमा छठा साथमा आठमा नौमा दसमा तो यह total ही कितना हो गया 10 हो गया Мिस्त आप हर दिन एक एक काम किए एक-एक करते-करते आपको 10 दिन लग गया तो यह total 10 days में यह एक काम तो एक अपाट एक एक दिन में आपूछा जगा कितना आप केएं तो एक दिन में चार्व हें ऑगर और 10 अब कर रहे हैं but i mean taa e ab explode online ना आप Ropol कर दिजिएागा आप question को solve करेंगे, देखिए देखिए a, b total a को x plus 15 दिन लग रहे हैं, तो एक दिन में कितना करेगा, आप इसको उल्टा कर दीटेए, इस प्रोकल किजिए तो एक दिन में कितना करेगा, 1 upon x plus 15 इसी तरब b एक दिन में कितना करेगा, total ये x लग रहा है, एक दिन में कितना करेगा, 1 upon x, इसी तरह, a और b दोनों मिलके, 10 दिन में कर रहे हैं, एक दिन में कितना करेंगे, a plus b मिलके, एक दिन में कितना करेंगे, 1 upon 10 तो, ये क्या होगा, एक दिन का आगया, 1 day का तो हम ऐसा कर सकते A और B जो एक दिन मिलके कर रहे हैं इंडिविजियल दोनों को add कर दें और इसको हम फिर equal to कर दें कि दोनों मिलके जो एक दिन में कर रहे हैं और दोनों क्या हो जाएंगे ब्रावर हो जाएंगे जो अलग-अलग कर रहें थे एक दिन में दोनों कि हमने अबेक asked कर दिया, जो आया data हो कितने के बडराबर रहे हो जो नों मिलके 1 दिन में कर रहे है उसके हो क्या हो जानेंगे बडराबर हो जानेगे तो यहां से आपको इसको simplify किजगा तो यहां x का value आपको 2 आजागा दो value निकल के आजागा एक आजागा पलस 15 आएगा दूसरा के आगा तो चलिए बढ़ते हैं अपने अगले question के और देखें if 10 liter of milk and water mixture in ratio 3 ratio 2 is mixed with the 10 liter of another milk and water mixture in 4 ratio 1 कोई एक पहला है एक दूसरा है दोनों में क्या है 10 liter यहां भी है और यहां भी 10 liter दोनों को mix करना है ठीक है first plus second दोनों को mix करना है तो mix करने के बाद यहां आपको mixture में water कितना यह बताना है तो पहले में milk and water का क्या ratio है 3 ratio 2 तो आप 10 liter को 3 और 2 के ratio में break किजेगा तो यह कितना आ जगा 6 और यह कितना आ जगा 4 मतलब 6 क्या milk है 4 क्या water है इसी तरह जो second mixture है उसमें क्या है यह ratio 4 ratio 1 4 ratio 1 और अब यह 10 liter को आप 4 ratio 1 में break किजेगा तो यह कितना जगा यह 8 आ जगा यह कितना जगा 2 आ जगा अब यह दोनों का आप add की जगा तो यह 14 आ जगा यहां क्या हो जगा 6 आ जगा means तो यहां यह क्या है water है यह water result in mixture में कितना है 6 liter यहां से इसका answer निकल के आ गया तो चली बढ़ते हैं अपने अगले question के और दीखें the speed of boat कोई speed of boat भी मान लेते हैं कितना है 60 meter per hour if the boat can travel 15 meter downstream in the same time as it can travel 10 meter in upstream means तो देखे time जो taken by downstream है time taken by upstream दोनों क्या होगा बढ़ाबर होगा but condition क्या है कि इसमें यह 15 meter down stream 15 meter जा रहा है और upstream में 10 meter जा रहा है बस condition है यह बहां कि time दोनों का बढ़ाबर लग रहा है एक में ज्यादा एक में कम है लेकिन time क्या है बढ़ाबर है तो देखे time बढ़ाबर क्या होता है distance upon speed तो यह down stream में कितना यह distance टैबल किया 15 और speed क्या होता है down stream में क्या होता है कि speed of boat plus speed of current दोनों को आपको speed को आड़ करना होता है तो जहां आपको speed of boat भी आपको यह 60 यहां दिया गया तो 60 प्लस c इसी तरह आप up stream में निकालेंगे तो up stream कितना 10 है और up stream में क्या करते है speed of boat minus speed of current speed of boat है 60 है और minus current तो यहां से आप simplify किजिएगा तो यहां से आपको c का value कितना निकल के आजागा 12 मीटर पर आवर जो speed of current निकल के आजागा यह इसका answer तो चलिए देखते हैं अपना अगला question देखे रोहित started a business by investing 72,000 invest किया तो आपको इसको start करने से पहले आपको पता होना चाहिए जो investment into time वो कितने दिन के लिए कितने साल कितने महीने कुछ भी हो जो उसका time period क्या होता है उसका हम multiply कर देते हैं investment के साथ वो किसके ब्रावर हो जाता है profit के ब्रावर हो जाता है investment into time period is equal to क्या हो जाता है profit तो यहां रोहित का investment कितना है 72,000 फिर आगे after four months मतलब चार महीने बाद राज जोइन हीम उसे राज भी उसमें जोइन कर लेता है with some investment मत कुछ रुपे से राज भी investment कर लेता है लेकिन मेरे राज का यहां given नहीं है तो हमको राज को investment क्या मान लेंगे फिर at the end of year मतलब एक साल के अंत में means तो दिखे यह इसका investment था दोनों का अब इसका time कितना था यह बारा हो गया बारा महीने तक इसमें investment क्या लेकिन राज कितना था आठ महीना आठ महीना कैसे होगा क्योंकि यह चार महीने बाद आया जो कि एक साल में बारा महीने होता है तो बारा में साब चार मैनस कर जीगा तो यहां क्या हो जागा 8 यह हो गया राज का time period at the end of year the total profit was divided between profit का जो ratio है यह profit का ratio कितना है 9 ratio 7 यह रोहित और राज का profit का ratio है आपको यहां बताना है कि how much capital was invested by राज in the business business में राज के दोड़ा कितना invest किया गया है तो देखें यहां investment जो investment into time period is equal to profit यह दोनों का क्या होगा ratio आपस में क्या होगा यह क्या होगा ब्राबर हो जाएगा तो 72,000 into 12 upon x into 8 is equal to 9 ratio 7 तो यहां से आपको x का value means राज का investment निकल के आजागा 84,000 answer तो चलिए बढ़ते हैं अपने अगले question के और दिखें in a barrel of 56 liter कोई एक barrel है वो कितना उसकी capacity है 56 liter की तो इसमें जो milk and water है milk and water जो milk है साड़े 62% है साड़े 62% मिन्स साड़े 62 का fraction value तोड़िएगा तो कितना आजागा 5 upon 8 milk कितना है 5 है total 8 में milk कितना है 5 तो milk कितना है 5 आठ में से milk 5 चला गया तब कितना वचा 3 जो 3 वचा क्या होगा water हो गया तो यह 5 ratio 3 में है यहां total यह क्या 8 है फिर आगे है कि if the mixture required to make जो सारे 62% है इसको हमको कितना करना है 85.71% of milk बढ़ा के करना है तो हम इसमें milk की और कितना मात्रा हम इसमें add करेंगे आपको यहां how much more amount of pure milk needed to added इसमें आपको बताना है कितना उसमें और हम दूद उसमें add करें तो दिखे 85 जो 85.7% का fraction value क्या होता है 6 upon 7 दीखे यह कैसे आपको याद रहेगा आपको यह प्रैक्टिस पर डिपिंट करता है आप जितने प्रैक्टिस कीजिए का उसी पर आप पर डिपिंट करता है कि आप जितना number आप question आप लगाई है तो उससे क्या होता है कि आपको रठने नहीं पड़ेगा वह आपको दिमाग में आपको प्रिंट हो जाएंगे तो आपको इसकी समस्या दूर हो जाएगे यह बस प्रैक्टिस से ही दूर होने वाली है और इसका कोई shortcut formula नहीं है तो मैं इस दो देखे अब यह milk कितना हो गया छे हो गया टोटल कितना था साथ में छे milk हो गया तो बचा कितना एक एक क्या हो गया water यहां हो गया एक water ठीक है तो देखे आपको यहां क्या हैmosept question में इस था कि milk में हम add किये न हमए क्या क्या Water में सब्सेट में किया मैंए बस बाद कर देखे यहान यहां तीन था यहां एक कैसे हो गया तो यहां आ law थीन था था तहां-खो भी यहां यहां तीन बनाना पड़े बस मिलका होना चाहिए तो यह पिछला equation आप इसे cancel out कर दीजिए ताप कि आपको confusion ना रहे इसका आप कोई काम नहीं है यह meaning less हो गया तो देखे यह कितना बढ़ा 13 का बढ़ुत्री हो गया चुकर आट है तोल आट है देखिए 56 लीतर के बढ़ावर जाए से कितना आजएता इसका answer मिस यह 13 का आपको 91 लीटर आपको और मिल्क एड़ खड़ना पड़ेगा तो 85.7% उसमें मिल्क रहेगा तो यहां से इसका यह 91 लीटर एंसर निकल के आ गया तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपना अगला क्वेश्चन देखिए on a sum of 6500 कोई एक sum है आपका कोई मुल्धन है 5500 रुपिया है if the difference between the simple interest after 5 years 5 साल बाद और 2 साल बाद कितना है 1560 रुपिया है ठीक है में तो देखिए आपको 5 साल और 2 साल तो टोटल यह कितना हो गया है तीन साल का यह कितना है 3 years का आपको 3 years का है SI simple interest तो आपको एक साल का अगर SI निकालना होगा तो क्या कीजेगा क्योंकि SI क्या होता है हर year same होता है on flat होता है तो आप 1560 में आप simple आप 3 से division कर दीजेगा तो यहां से एक का आजेगा 1520 रुपिया एक साल का SI आ गया तो आपको यहां से SI निकाल आ गया तो आपको यहां से rate निकालना है कि क्या rate किस rate of interest पे उसका इतना SI 520 बना तो आपको पता होगा कि SI बढ़ाबर क्या होता है principle P जहां और R into T upon 100 यहां यह P principle है मूल धन है आपका जो मूल पैसा आप लगा है आर यहां rate of interest है किस rate क्या चल रहा है भ्याजी जीसको कहते है हिंदी में और time कितने दिन के लिए कितने बर्सों के लिए यह हो गया time period तो SI कितना है 520 है P आपको sum आपको 6500 given है इंटू R आपको यहां R यहां find out करना और time में जो क्या है एक साल के एक साल में 520 रुपिया हो ताइम एक कर दीजिए upon 100 तो यहां से आपको R rate of interest का value कितना निकल के आजएगा तो आसा करते हैं दोस्तों आप सभी को मेरे द्वारा बताएगे